white house जो कि दुनिया की सुरक्षित बिल्डिंग में से एक है, और हो भी क्यों ना। white house जो कि अमेरिकन प्रेसिडेंट के कार्यकाल के दौरान उनका घर और ऑफिस भी है, जहां प्रेसिडेंट अपनी फैमिली के साथ रहते हैं और प्रेसिडेंट का ऑफिस होने के कारण यहाँ कई ऐतिहासिक फैसले लिए जाते हैं। तो ये और भी ज़रूरी हो जाता है कि white house की सुरक्षा में कोई चूक ना हो। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे white house के पांच security सिस्टम के बारे में जो आपको हैरान कर देंगे, और इन फीचर्स में से कौन सा security सिस्टम आपको पसंद आया हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल G Gyaan में। white house जो कि वाशिंगटन डीसी में सिचुएटेड है, तकरीबन 18 एकड़ में फैला हुआ है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद से ही white house को काफ़ी धमकियों का सामना करना पड़ा, जिसके कारण इसकी security के लिए अमेरिकन सरकार द्वारा पुख्ता इंतजाम किए गए। जमीन से लेकर आसमान तक फ्लाइटिंग ड्रोन, हेलीकॉप्टर या चाहे स्नाइपर ही क्यों ना हो, white house के security सिस्टम हर प्रकार के हमले का सामना करने में सक्षम है। Bullet proof glass, White House में लगभग 132 रूम्स और 142 विंडोज हैं। जैसा कि हम सब देखते हैं कि white house में काफ़ी सारी विंडोज हैं जो कि इसकी सुंदरता में चार चांद लगाती है, लेकिन यह किसी मुसीबत से कम साबित नहीं हो सकती। इसलिए white house में जिस ग्लास का यूज़ किया गया है वो एक्सट्रीम क्वालिटी का बैलिस्टिक bullet proof glass है। ये ग्लास किसी भी प्रकार के हमले का सामना कर सकती है। हैरानी तो तब हुई जब एक ऑस्कर रोमियो शख्स ने करीब 2100 फीट से दो फायर किए, जिसमें से एक फायर तो लॉन में जा लगा, लेकिन दूसरा white house की विंडोज में जा लगा। प्लास्टिक ग्लास होने की वजह से बुलेट विंडोज के पार ना जा सकी। उस घटना के बाद से ही लोगों को पता चल गया कि white house की सभी विंडोज बैलिस्टिक ग्लास से बनी है। white house की विंडोज का बैलिस्टिक ग्लास मार्केट में मिलने वाले ए ग्रेड ग्लास से कहीं ज़्यादा मजबूत है। मिसाइल डिफेंस सिस्टम, आपको जानकर हैरानी होगी कि white house में मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगा हुआ है। हालांकि करीब से निहारने पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा। ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम 9/11 हमले के बाद मिल रही थ्रेट्स को ध्यान में रखकर लगाया गया था। ये मिसाइल सिस्टम अपनी तरफ आने वाली ड्रोन, हेलीकॉप्टर को हवा में ही तबाह करने की क्षमता रखती है। इसके साथ ही white house के आसपास का पूरा एरिया no fly zone घोषित कर रखा है। अगर कोई प्लेन या ड्रोन गलती से भी no fly zone में घुस भी जाता है तो मिसाइल सिस्टम अपना काम करने में पीछे नहीं हटेगी। इस डिफेंस सिस्टम के बारे में हमें शायद पता नहीं चलता अगर ये इंसिडेंट नहीं हुआ होता।
एक बार एक प्लेन no fly zone में एंटर कर गया। हालांकि वह white house से काफी दूर था, लेकिन सुरक्षा के चलते उस समय पूरे white house और आसपास के एरिया को लॉकडाउन कर दिया गया। उसी वक्त एक रिपोर्टर ने एक तस्वीर पोस्ट की जिसमें एक सोल्जर डिफेंस मिसाइल सिस्टम को एक्टिवेट करता दिख रहा था। तभी से लोगों को पता चल गया कि white house की security में मिसाइल सिस्टम भी तैनात किया गया है। एक्सपर्ट की माने तो white house में एक नहीं बल्कि और भी मिसाइल डिफेंस सिस्टम इंस्टॉल किए गए हैं। इंफ्रारेड सिस्टम। इंफ्रारेड सिस्टम के बारे में मूवीज में जरूर देखा होगा। मैं आपको बता दूं कि white house की सुरक्षा में भी इंफ्रारेड सेंसर का इस्तेमाल किया गया है। white house का ऐसा कोई भी एरिया नहीं होगा जहां इन सेंसर को इंस्टॉल ना किया गया हो। ये सेंसर इतने पावरफुल हैं कि जरा सी हलचल होते ही security टीम को अलर्ट कर देती है। और अगर कोई व्यक्ति सेंसर के साथ छेड़छाड़ करना चाहे या इन्हें बंद करने की कोशिश करता है तो सेंसर के बंद होने के साथ पूरे white house का security अलर्ट अलार्म बहुत तेज बजने लगते हैं। यकीनन आप कह सकते हैं कि white house इतना सुरक्षित है कि यहाँ कोई भी परिंदा पर नहीं मार सकता है। गार्ड डॉग्स। white house की सुरक्षा में वेल ट्रेंड डॉग्स को भी रखा गया है। white house में बेल्जियन मलेनिया नाम की ब्रीड के डॉग को security के लिए रखा गया है, जिसे विशेष प्रकार की ट्रेनिंग दी जाती है, जिससे यह बच्चों को कोई हानि नहीं पहुंचाते। लेकिन अगर कोई युवा white house में जबरदस्ती घुसने की कोशिश करता है तो गार्ड डॉग्स अपना काम करने में जरा सा भी नहीं सोचेंगे। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी। ऐसी और वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।